हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? एक नई वीडियो के साथ मैं आप सभी के बीच प्रेजेंट हूँ। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। जैसा कि बच्चों, मैंने पिछली वीडियो में एक टेस्ट लिया था, उसमें कुछ बच्चों ने तो बहुत ही अच्छा आंसर दिए, कुछ ने ठीक ठाक दिए और कुछ उन, अब उन महारथियों की बात करते हैं जिन्होंने आंसर ही नहीं दिए। ये बच्चे अपनी ज़िंदगी में कुछ नया ज़रूर करेंगे। नया करने का मतलब समझते हैं ना? हाँ ठीक है, आगे खुद समझ जाइएगा आप। तो बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक उसका नाम है बेयर विधि, ठीक है? बच्चों, इससे पहले हमने हॉल विधि के बारे में पढ़ा था। हॉल विधि बच्चों कब यूज़ करते हैं हम? जब बॉक्साइड में सिलिका व फेरिक ऑक्साइड की क्या है, अशुद्धियाँ हो तो हम हॉल विधि का यूज़ करते हैं। बच्चों, वेयर विधि का यूज़ जब करेंगे हम, जब बॉक्साइड में किस चीज़ की अशुद्धि हो? फेरिक ऑक्साइड की, ठीक है बच्चों? जब फेरिक ऑक्साइड की अशुद्धि होगी तो उसमें हम वेयर विधि का प्रयोग करेंगे, ठीक है बच्चों? इस विधि में सबसे पहले हम क्या करते हैं, बॉक्साइड में NaOH से क्रिया कराते हैं और कितने टेम्परेचर पर? 150 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर और 80 वायुमंडल दाब पर, ठीक है। जब हम टेम्परेचर पर इसकी रिएक्शन कराते हैं और 80 वायुमंडल पर, तो क्या होता है बच्चों, जो हमारे पास सोडियम मेटालुमिनेट है वो हमारे पास प्राप्त होता है, ठीक है। कैसे प्राप्त होता है? जब हम बॉक्साइट की रिएक्शन NaOH से कराएंगे तो हमारे पास सोडियम मेटालुमिनेट प्राप्त हो जाएगा। अब बच्चों, जैसे कि आप जानते हैं, इसमें सोडियम जो बॉक्साइड है इसके अंदर तुम्हें जल दिखाई दे रहा होगा, दिख रहा है कि नहीं? ये जल है टू एच टू। अब आप ही बताइए, ऐसी कोई चीज़ है जिसके अंदर थोड़ी जल की मात्रा है, उसको हम गर्म करेंगे तो बाष्प के रूप में जल निकलता है कि नहीं निकलता? सेम कंडीशन है, यहाँ पर भी जल बाष्प के रूप में ऊपर निकल जाएगा। और जो सोडियम मेटालुमिनेट हमें प्राप्त हुआ वो कैसा है? एक तरह से गलनीय है, ठीक है, गल चुका है, ठीक है। और बच्चों मैं एक चीज़ और बता दूं, यहाँ पर F E two O three यानी फेरिक ऑक्साइड, ये आयरन का यानी आयरन का ही एक रूप है, आयरन यानी लोहे का। अब बच्चों एक चीज़ बताइए, जब हम 150 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करे होंगे तो बच्चों इसमें सब चीज़ तो गल गई, मगर जो आयरन है ना यानी लोहा जो आसानी से नहीं गलता, आप सब भी जानते हैं, ठीक है। अब आगे समझना जरा क्या होता है इसमें। अब जो हमारे पास सोडियम मेटालुमिनेट है उसको हम जल के साथ घोलेंगे। अब मैंने आपको पहले बताया कि आयरन इसके साथ घुल जाएगा, बिल्कुल भी नहीं घुलेगा, क्योंकि वो आगलनीय है। जैसे हम इसको घोलेंगे, जैसे चाय हम चाय छानते हैं तो हमारे पास जो पत्ती होती है वो अलग निकल जाती है, सेम सोडियम मेटालुमिनेट तो अलग अलग निकल जाएगा, परंतु जो आयरन की अशुद्धियाँ हैं वो यहाँ से नहीं निकलेंगी, ठीक है। तो ये दोनों एक दूसरे से क्या हो गए, अलग हो गए, ठीक है। अब बच्चों क्या करते हैं हम यहाँ पर, अब जो हमारे पास सोडियम मेटालुमिनेट बना है इसको हम जल के साथ क्या करेंगे बच्चों, उबालेंगे, ठीक है। उबालने के बाद हमारे पास प्राप्त होगा क्या, एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड। जैसे कि आपको रिएक्शन में दिख रहा है, हमारे पास सोडियम मेटालुमिनेट था, इसको हमने जल के साथ उबाल दिया, हमारे पास क्या बन गया, एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड। और बच्चों क्या अलग निकल गया, सोडियम हाइड्रोक्साइड अलग निकल गया। बच्चों अब इसमें एक चीज बताऊं, रिएक्शन देखो आपको दोनों सेम ही सेम है। यहाँ पर सेम यहाँ पर भी सेम, ठीक है, ये भी सेम। बच्चों क्या अंतर आ गया, बस यहाँ पर ये दोनों अंतर आ गया बस, बाकी सब दोनों सेम सेम है बाकी, ठीक है। तो रिएक्शन आपको हो जाएंगे, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है। अब बच्चों हमारे पास जो एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड का अवक्षेप बना था उसको हम क्या करेंगे बच्चों, जल में धोएंगे, ठीक है, फिर उसको हम सुखाएंगे, फिर क्या करेंगे बच्चों, तेजी से गर्म करेंगे जिससे हमारे पास शुद्ध एलुमिना प्राप्त हो जाएगा। यही हमें करना था, ठीक है। तो आज की वीडियो हमारी यहीं तक थी, ठीक है। रिएक्शन आपको नीचे दिख रही होगी, एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड है ये, ठीक है। इसको हमने क्या करा, जब इसको हम गर्म करेंगे तो एल्युमिनियम एलुमिना हमें अलग हो गया और जल के रूप में अलग हो गया, ठीक है। अब बच्चों आज का टेस्ट, ठीक है, तो पहला टेस्ट है हमारे पास, पहला क्वेश्चन है टेस्ट का, जब बॉक्साइट में फेरिक ऑक्साइड की अशुद्धि होती है तो उसका शोधन किस विधि द्वारा किया जाता है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है, वेयर विधि में बॉक्साइट की क्रिया किससे होती है, वह कितने ताप व वायुमंडल दाब पर होती है, ठीक है। लास्ट वो थर्ड क्वेश्चन है, जब सोडियम मेटालुमिनेट को जल के साथ उबालते हैं तो उसका अपक्षेप बनता है, किस चीज़ का अपक्षेप बनता है ये आपको बताना है, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन है, एलुमिनिया एल्यूमिनियम सॉरी एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड के अपक्षेप से एलुमिना प्राप्त करने के लिए क्या करना पड़ता है बच्चों, क्या करना पड़ता है आपको बताना है, ठीक है। क्या क्रियाक्रम इसमें हमको करना होता है, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन है, जब बॉक्साइट में फेरिक ऑक्साइड व सिलिका की अशुद्धियाँ होती हैं तो उसका शोधन किस विधि द्वारा किया जाता है। बच्चों जरा ध्यान से पढ़ना इस क्वेश्चन को, ठीक है। तो बच्चों आज की वीडियो यहीं तक है। और बच्चों आप एक ही एक चीज़ मैं आप सबसे कहता हूँ भाई, लाइक कर दिया करो, क्यों इतनी कंजूसी दिखाते हो, लाइक्स में कुछ आ जाता है, थोड़ा मोटिवेशन बढ़ जाता है, बस बच्चों समझा करो थोड़ा, ठीक है। तो आज की वीडियो यहीं तक थी, थैंक यू.